हुआ है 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 फ्रेंट्स स्वागत आप सभी का हमार यूटुब चैनल अन्फरगेटेबल बाइक में तो फ्रेंट्स लास्ट वीडियो में हमने एक ओल्ड पॉल्सर 150 बाइक का डिस ब्रेक का सेटप जो है वो तयार किया था वो किस तरह से हमने रिस्टोर किया है उ आज आपके साथ शेयर कर रहे है तो फ्लीज वीडियो को लाश्ट तक देखिए और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो अपनी बाइक में भी यह डिस ब्रेक का सेटप आप लगा कर देख सकते हैं तो फ्रेंट्स छोटी-छोटी जो कुछ चेंजस है वह आप समझ से हमारे यामा के सेटप में फिट हो रहा है तो यह हमारा आरेक संद्रेट का उपर का टी और नीचे का टी पूराना सेटप वैसा का वैसा ही है उसमें हम खाली यह पलसर 150 ओल्ड मॉडल के शॉक अप जो फिटिंग कर रहे है तो देखिए कितने आरम से फिटिंग हो रहे है तो इसमें एक समझने वाली एक बात है कि हम अगर स्क्रैप से पूराना सेटप अगर रेडी कर रहे है तो गलती से हमारे पास डिसकोवर बाइक के सेम टू सेम शॉक अप होते है वो नहीं आने चाहिए तो इसलिए किसी किसी को प्राब्लम आता है कि टाइम पर अएन वक्त पर वो फिटिंग नहीं हो पाते है तो इस तरह से अगर आपके पास सई शॉक अपाया है तो आरम से फिट हो जाएगा परफेक्टली उसका साइज जो है वो मैच होता है तो देखिए यह पलसर के दोनों शॉक अप किस तरह से परफेक्टली फिटिंग हो गये है तो इस तर सबसे हैं तो अभी से कैम लगा सकते हैं तो अभी मढड़ को जो है वो फिटिंग कर लेते है इसको हमने पहले से थोड़ा इसमें जो एक alternation था वो हमारे पुराने वीडियो में बताया है और उसको हमने तयार कर लिया है तो इसमें जो है friends 12 नंबर के nuts लगेंगे तो 12 नंबर के जो टायर है वह 258 नंबर का हमने Continental GT Company का Amazon से लिया है तो Metro प्रोवाइट करता है इसे और यह टायर काफी अच्छा होता है तो friends इसके बाद जो है हमने क्रोम करके इसके स्पोक और इसका पूराना जो 18 नंबर का रिंग है उसे ही यूज में लिया है तो इस तरह से हमने पूरान ही स्टॉक कंडिशन रखने का पूरा प्रैस इसमें किया है तो यह इसका एक्सल जो है वह दिखिए यह पल्सर 150 बाइक का एक्सल इसमें आराम से फिट हो जाएगा क्योंकि शॉकब भी 150 बाइक की होने की वज़े से हमें एक्सल प्रॉपर उसी बाइक का लेना पड़ेगा तो चलिए अभी इसके फ्रंट विल को फिटिंग करते हैं तो इसमें हमने जो है इसका यह डिस ब्रेक साइट का जो डिस्टन्स होता है उसे बिल्कुल कट नहीं किया है उसे सेम टू सेम ओरिजिनल रखा है और जरुरत के हिसाब से हमने पहले मैच करके देखा और यह जो है इसका बाहर का साइट थोड़ा सा घस लिया है आप भी टाइम पे ही उसको अपने डिस्टन्स के हिसाब से उसको मैच करके कट कीजिए क्योंकि ज्यादा कट हो जाएगा तो लूज भी नहीं होना चाहिए इस हिसाब से उसको बस चेंज करना है बाकी हमारा सेटप जैसा क इसमें फीट हो जाएगा पलसर 150 बाइक का जो डिस ब्रेक सेटप है वह बड़े आराम से इसमें फीट हो जाएगा इसमें कोई ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है यह हलके हलके प्रेस करने से यह देखिए एकसल जो है आराम से बिना किसी ठोक फिटिंग के फीट हो इसमें कोई बड़ी रॉकेट सेंस वाली बात नहीं है मैं भी कोई प्रोपेशनल मेकानिक नहीं हूँ मैंने अपने बाइक का जो काम है एक एक करके पूरी तरह से कंप्लेटली सीख लिया है अगर आप भी अपने रेक से प्यार करते है और उसे मेंटन रखना चाहते है तो अपनी बाइक का काम बहुत सा काम जो है वो खुद जानते है तो देखिए विल बड़िया से फ्री घूम रहा है इस तरह से पर्फेक्ट हमारा काम हो गया है तो पुराना ब्रेक सेटप जो था लिवर के साथ उसे बाहर निकाल लेते हैं कंप्लीट के साथ यह अभी हमारे मास्टर सिलेंडर और होसफ पाइप जो होता है वो फिटिंग कर लेते हैं तो देखिए अभी यह हमने जो मास्टर सिलेंडर लिया है क्योंक्ति अच्छा युआ। ली यह हमने शोरूम से नया ले लिया था यह लगबग 12.50 रुपे का पड़ता है तो चलिए इसको भी फिटिंग कर लेते हैं हमारे Master Cylinder की फिटिंग के भाद इसका XL भी फिटिंग कर लेते हैं यह होसपाइप भी Pulser 150 Bike का है तो इस तरह से हमारा होसपाइप जो है यह T के साइट से ही नीचे साइट जाएगा तो इस तरह से होस पाइप की फिटिंग उपर की हो गई है अभी नीचे में जो हमारा कैलिपर है उसे हमने अच्छे से रिस्टोर कर लिया है बहुत ही पैरा लग रहा है इसका जो नट है वो अच्छे से कस लेते है इस तरह से हमारे होस की फिटिंग कम्प्लिट हो जाएगी यह Pulsar 150 old model का है यह वर्म केबल जो है इसे फिटिंग कर लेते हैं यह बड़े आराम से नीचे की साइड और ऊपर की साइड फिटिंग हो जाएगा तो इसे सबसे पहले हमारे वर्म में लगा लेते हैं तो इस तरह से अभी हम इसको मीटर के साथ भी फिट कर लेते हैं तो इस तरह से हमारा जो यह सेटप का फिटिंग है आज यह कंप्लीट हो जाएगा और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगए तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने इसका अभी आपको एक पूरा फिटिंग के बाद इसका मीटर वर्क और इसका शॉकप का वर्क भी आपको दिखाते हैं तो देखिए फ्रेंट्स हमारा स्पीड वर्म है वह भी काम कर रहा है इस वक्त और देखिए इसका विल जो है एकदम प्री चल रहा है बिल्कुल जाम नहीं है है अधिक कर रहा है ऐसे की इसका इसकी परेकिंग तो इसका सब्सक्राय अपग्रेट हुआ है तो देखिए इसका सब्सक्राइशन कैसा वर्क कर रहा है तो इसका सस्पेंशन जो है वह भी बहुत बढ़ा कर रहा है है हमारा जो डिसब्रेक का वर्क है वह काफी अच्छा हो रहा है और बाइक कंट्रोलिंग भी काफी अच्छी हो रही है और चलाने में जो फिल है वह भी बढ़ी आ है क्योंकि बाइक की कंट्रोलिंग बहुत बढ़िया हो रही है और इस तरह से हमने यह पूरा फुल फिटिंग का वर्क किया है अगर आपको भी ऐसा कुछ अपनी बाइक में या मॉडिफिकेशन करना है तो आप कर सकते हैं तो थैंक्यू फ्रेंट्स इस वीडियो में बस इत